दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बता रही हैं एशिया कप से जुड़ी हुई एक इंपॉर्टेंट न्यूज तो दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि एशिया कप क्रिकेट टॉर्णामेंट 2013 के मैच पाकिस्तान और श्रीलंका में खेले जाएंगे पाकिस्तान में टॉर्णामेंट के सिर्फ 4 मैच होंगे और बाकी की बचे 9 मुकाबले श्रीलंका में खेले जाएंगे शिरुवाती गुरुप स्टेज के 4 मैच पाकिस्तान में होंगे ऐसे में सबी फैंस के मन में एक सवाल उट रहा है कि क्या इंडिया पाकिस्तान जाएगी और वहाँ पर पाकिस्तान और इंडिया के बीच मकाबला होगा तो आपको बता दें कि ऐसा नहीं है इनमें एक गुरुप से पाकिस्तान वर्सिस नेपाल मैच और दूसरे गुरुप से अफगानिस्तान वर्सिस बांगलादेश अगला मैच अफगानिस्तान वर्सिस श्रिलंका और बांगलादेश वर्सिस श्रिलंका मैच शामिल है यानि कि पाकिस्तान में भारत का एक भी मैच नहीं होगा तो वही एशिया कप का फाइनल मुकाबला भी श्रिलंका में खिला जाएगा 31 ओगस्ट से 17 सितंबर के बीच होने जा रहे इस टौनामेंट के कौन से मैच के शहर में होंगे इसकी जानकारी अभी सामने नहीं आई है वेल दोस्तों श्रिलंका में कौन-कौन से मैचेस होंगे ये भी आपको बता देते हैं तो श्रिलंका में ग्रुप स्टेज से भारत वर्सिस पाकिस्तान और भारत वर्सिस नेपाल मैच खेले जाएंगे इसके बाद दोनों ग्रुप से टॉप टू नंबर पर रहने वाली टीम में सुपर फोर्ड में पहुँचेंगी तो वहीं सुपर फोर्ड के सभी मैच और फाइनल भी श्रिलंका में खेला जाएगा वैल आपको बता दे कि एशिया कप के मौजूदा सीजन की मेजबानी काफी जादा विवादों में गिरी रही है इसके आयोजन का जिमा पाकिस्तान को दिया गया था तो दोस्तों इंटरनाशनल क्रिकेट काउंसल यान की ICC के कैलेंडर में 2023 में होने वाले एशिया कप की मेजबानी पाकिस्तान को दी गए भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यान की BCCI ने कैलेंडर ज़ारी होते ही ये साफ कर दिया था कि टीम इंडिया खेलने के लिए पाकिस्तान दो नहीं जाएगी BCCI ने एशिया कप किसी निउट्रल वेन्यू पर कराने की बात कही लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने नहीं माना हलांकि पाकिस्तान ने टोनमेंट को हाइब्रीड मॉडल पर कराने का प्रस्ताब दिया था हाइब्रीड मॉडल के मताबिक भारत के मैच पाकिस्तान के अलावा किसी और देश में करा दिये जाएंगे और टोनमेंट के बाखी बच्चे मैच्चेस पाकिस्तान में होंगे भारत अगर फाइनल में पहुँचता है तो फाइनल भी पाकिस्तान के बाहर होगा वेल दोस्तो पाकिस्तान को मेजबानी मिलने की बाद एशिया कप 2023 के आयोजन को लेकर पूरे विवाद को फिलसले बार पॉइंट्स में एक बार आपको समझा देते हैं तो दोस्तो ये विवाद शुरू हुआ था ऑक्टूबर 2022 से जब जैशा का बयान आया था कि पाकिस्तान नहीं जाएगी भारते टीम और नीट्रिल वेन्यू पर होगा ये आयोजन इसके बाद दिसम्बर 2022 को PCB चेर्मेन रमीज राजा का शहा की बयान पर पलटवार आया जब उन्होंने कहा कि मेजबानी चीनी तो एशिया कप नहीं खेलेगा पाकिस्तान भारत भले ना आये लोकेशन नहीं बदलनी चाहिए इसके बाद दिसम्बर 2022 में T20 वर्ल्ल कप के बाद रमीज राजापद से हटे इनके बाद नजम सेठी PCB चीव बने इसके बाद दिसम्बर 2022 में पाकिस्तान के मुख्या बदलते ही PCB नर्म हो गया तो वहीं जन्बरी 2023 में ACC ने कैलेंडर को जारी कर दिया सितम्बर में टोनामेंट के आयूजन का एलान हुआ जन्बरी 2023 की ही बात करें तो कैलेंडर लाँच होने पर फिर से विवाद हो गया PCB ने कहा हमें जानकारी नहीं दी गई थी फरवरी 2023 जब BCCI का प्रपोजल न्यूट्रियल वेन्यू पर प्रणामेंट का आयूजन करने पर बात हुई पर बात नहीं बनी तो वहीं अपरेल और मई 2023 में PCB ने ACC को हाईब्रीड मॉडल का प्रस्ता भीजा जो की मान लिया गया और अब एशिया कप का जो आयूजन है वो दो जगा पर किया जाएगा यानकी पाकिस्तान और श्री लंका भारत के पाकिस्तान जाने को लेकर हुए इतने ज़्यादा विवात पर आप सभी का क्या कहना है और आप कितने ज़्यादे एकसाइटेड है भारत और पाकिस्तान के इस बड़े मुकाबले को देखने के लिए अपना जवाब नीची कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताए तब तक लिए आप देखते रहे हैं क्रुकेट लाइन गुरू सो स्टे ट्यून और की वाचिंग